कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि <clears throat> how difficult is engineering उसमें मैंने बोला था कि engineering में कैसा सब्जेक्ट्स पढ़ाया जाता है और उसका डिफ़िकल्टी कैसा है। तो इसका कंटिन्यूएशन है सम, समझ सकते हो तुम कि किस किस को engineering नहीं करना चाहिए। ऐसे होल engineering नहीं, नहीं बोल रहा हूँ कौन कौन सा डिपार्टमेंट तुम्हें नहीं चूज़ करना चाहिए अकॉर्डिंग टू you ये एक बहुत बड़ा सवाल है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं इन कैटेगरी का लोग के बारे में बात करना चाहता हूँ जो लोग नीट में नीट में अच्छा रैंक सिक्योर नहीं किए और उसके बाद engineering करने आए। इनके लिए मैं पहले बात करना चाहता हूँ। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो लोग नीट क्रैक नहीं कर पाए वो लोग अगर engineering करने आए तो मोस्टली ऐसा लोग होते हैं कि वो नेक्स्ट ईयर फिर से नीट देकर ट्राई करेंगे कि एक अच्छा मेडिकल कॉलेज मिल जाए। इन इन लोगों के लिए मैं एक बात बोलना चाहता हूँ कि प्लीज़ अवॉइड बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट डिपार्टमेंट्स जैसे कि तुम इलेक्ट्रिकल जैसे कि सिविल इंस्ट्रूमेंटेशन मैकेनिकल ये टाइप ये टाइप का सब्जेक्ट्स तुम अगर अवॉइड करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्योंकि तुम अगर नीट स्टूडेंट हो, बहुत हाई चांसेस है कि तुम्हारा मैथ्स इतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है। ये नहीं बोल रहा हूँ कि तुम मैथ्स वीक है, लेकिन इतना हाई स्ट्रांग नहीं है। इतना स्ट्रांग नहीं है as compare to other JEE aspirants generally मैं बोल रहा हूँ, कुछ एक्सेप्शंस रहेगा ही रहेगा। तो इसलिए बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट अगर डिपार्टमेंट तुम लोगे और तुम्हारा अगर नेक्स्ट ईयर भी नीट क्रैक नहीं हुआ तो तुम उस डिपार्टमेंट में बहुत दिक्कत आ सकता है। ओके तो कौन कौन सा डिपार्टमेंट तुम्हें मतलब ले, लेना चाहिए? फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तुम सी एस सी I T ये दोनों डिपार्टमेंट ले सकते हो अगर तुम मिले तो। अगर ना मिले तो ई टी सी उसके बाद तुम अप टू सम एक्सटेंट तुम इंस्ट्रूमेंटेशन ले सकते हो लेकिन वो डिफ़िकल्टी तो होगा तुम्हें। ओके डिफ़िकल्टी तो होगा तुम्हें लेकिन कोई ऑप्शन नहीं है। मैकेनिकल तुम पूरा अवॉइड करना। तुम केमिकल engineering ले सकते हो। केमिकल engineering तुम ले सकते हो अगर तुम नीट एस्पिरेंट थे लेकिन engineering में आए हो। केमिकल engineering ले सकते हो। मैकेनिकल में मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि तुम अवॉइड करना। नेक्स्ट तुम पावर engineering ले सकते हो। इसमें एकेडमिक प्रेशर इतना हाई नहीं रहता, इसलिए तुम्हें बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। तुम कंस्ट्रक्शन engineering ले सकते हो। यहाँ पर भी एकेडमिक प्रेशर बहुत हाई नहीं है, लेकिन लेकिन प्रॉब्लम थोड़ा बहुत हो सकता है। पावर में भी प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि मैथमेटिक्स तो बहुत सारा चीज़ है, कंस्ट्रक्शन में भी है, केमिकल में भी है, ठीक है। engineering पूरा में मैथमेटिक्स ही होता है एक्सेप्ट फ़ूड टेक्नोलॉजी, उसमें मैं आता हूँ वेट। तो तुम पावर engineering ले सकते हो, तुम कंस्ट्रक्शन ले सकते हो, केमिकल engineering ले सकते हो। थोड़ा डिफिकल्टी होगा सह लेना, लेकिन मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल थोड़ा अवॉइड करना। नेक्स्ट तुम एक बहुत ही अच्छा ब्रांच है तुम्हारे लिए जो नीट एस्पिरेंट्स थे, उनके लिए food technology and biochemical engineering ये डिपार्टमेंट में मोस्टली बायोलॉजी और केमिस्ट्री ओरिएंटेड सब्जेक्ट्स है। तो ये एकदम तुम्हारा सुइटेबल होगा अगर तुम engineering अगर करना चाहते हो तो। If you do not get NEET if you do not crack NEET तो ये एक अच्छा चॉइस है। और एक और चॉइस है फार्मेसी ओके फार्मेसी में एक प्रॉब्लम ये है कि अगर तुम फार्मेसी में पढ़ाई करना चाहते हो तो बहुत अच्छा है, बहुत नेक्स्ट लेवल का डिपार्टमेंट है फार्मेसी में, ठीक है? उसमें हायर स्टडीज़ का स्कोप बहुत अच्छा है M tech M sorry M pharm कर सकते हो तुम। लेकिन प्रॉब्लम होगा अगर तुम्हारा जॉब जॉब ओरिएंटेड तुम्हारा गोल्स है। जॉब थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है इन रिसेंट ईयर्स फार्मेसी में। मिल जाता है कि कुछ कुछ लोग को, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि जो जिसको जॉब नहीं मिलता है। तो ये एक फैक्ट है अपकमिंग नियर फ्यूचर में चेंज भी हो सकता है, लेकिन last two three years last two three years में यही सीन है कि फार्मेसी में कोर में हंड्रेड परसेंट तो छोड़ो मतलब सेवेंटी परसेंट भी, भी नहीं हुआ है फार्मेसी का कोर में ठीक है? ऑन कैंपस ऑफ़ कैंपस मिलाकर ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट हो जाता है लेकिन एनीवेज उसके बाद तुम कोई और कॉलेज देख लेना अगर तुम और अगर मान लो कि तुम्हें जादवपुर नहीं मिले तुम एक साल फुल ड्रॉप देकर तुम नीट नेक्स्ट ईयर दे सकते हो। तो हो गया नीट वाले स्टूडेंट के बाद। नेक्स्ट जो लोग फिजिकली थोड़ा वीक है फिजिकली वीक मतलब क्या है तुम इतना ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं है फ़िज़िकल स्ट्रेंथ नहीं है समझ सकते हो क्या बोल रहा हूँ मैं। उन लोगों को specially mechanical engineering production engineering थोड़ा अवॉइड करना। प्रोडक्शन फिर भी तुम ले सकते हो लेकिन मैकेनिकल अवॉइड करना। मेटलर्जी भी तुम अवॉइड कर सकते हो लेकिन वो भी तुम ले सकते हो। प्रोडक्शन में मेटलर्जी ये दो डिपार्टमेंट तुम ले सकते हो। अच्छा ये बात मैंने बोलना भूल गया मेटलर्जी भी तुम ले सकते हो अगर तुम नीट एस्पिरेंट हो तो। ठीक है मेटलर्जी भी तुम सह लोगे। अच्छा नेक्स्ट हो जो वीक स्टूडेंट है उनके लिए मैकेनिकल क्यों अवॉइड करना चाहिए? इसका आंसर है कि मैकेनिकल में लैब्स थोड़ा थोड़ा हेवी वर्क वाला होता है तो उसमें बहुत सारा फ़िज़िकल लेबर लगता है। तो अगर तुम बहुत वीक होगे तो तुम तुमको तुमको बहुत फेटिक आएगा। तो अगर तुम सह लोगे तो बहुत ही बढ़िया है, लेकिन ये एक मैंने वार्निंग दे दिया। ऐसे बहुत सारे लोग पहले हो चुका है ऐसा कि जो इतना ज़्यादा फ़िज़िकल स्ट्रेंथ नहीं है तो उनका हालत थोड़ा ख़राब हो गया था लैब्स करने के बाद। तो मैकेनिकल और प्रोडक्शन ये दो डिपार्टमेंट छोड़कर हर डिपार्टमेंट में कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं होगा। पावर में भी प्रॉब्लम नहीं होगा, इलेक्ट्रिकल में तो नहीं, इलेक्ट्रिकल का लैब इतना ज़्यादा मतलब बहुत हेवी लेबर वाला वर्क नहीं होता है। ओके, और एक और टाइप का कैटेगरी है जिन लोगों का मैथ्स वीक है, जो engineering एस्पिरेंट है लेकिन फिर भी मैथ्स वीक है, ठीक है। ऐसा होना नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी ऐसा लोग होता है कि मैथ्स इतना इतना ज़्यादा मतलब डेप्थ में नहीं किया, फिजिक्स केमिस्ट्री ज़्यादा किया है, उन लोगों को engineering मिल गया। तो तुम उन लोगों को उन लोगों को फिर से मैं बोल रहा हूँ कि मैथ्स फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत इम्प्रूव करना होगा तुम्हें, क्योंकि मान लो तुम्हारा अगर इंस्ट्रूमेंटेशन टाइप का ब्रांच लग गया या फिर इलेक्ट्रिकल का ब्रांच लग गया, तो उन उनमें बहुत बहुत मैथमेटिक्स का चीज़ है, बहुत मैकेनिकल में भी है, केमिकल में भी है, केमिकल में तो बहुत मैथ्स है बहुत, तो मैथ्स स्ट्रॉन्ग करना होगा। अगर फिर भी तुम ऐसा लगता है कि मैथ्स तुम नहीं कर पाओगे, बहुत प्रॉब्लम होगा मैथ्स करने के लिए, तो तुम ये सब ब्रांच थोड़ा अवॉइड करना, जैसे मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन, ये सब। मतलब तुम तुम बोलोगे कि मैं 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 कैसे बोल दिया अवॉइड करने, मतलब इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंटेशन में इतना अच्छा प्लेसमेंट होता है, मैं कैसे बोल दिया अवॉइड करने। तुम तुमको तो पास भी होना होगा ना। अगर तुम्हारा मैथ्स वीक है तो तुम जो मैथमेटिकल टाइप का सब्जेक्ट्स है, ठीक है, इलेक्ट्रिकल में बहुत, इंस्ट्रूमेंटेशन में मैथ्स ओरिएंटेड सब्जेक्ट्स है बहुत सारा, तो उनमें अगर तुम्हारा सप्ली लग गया तो वो क्लियर अगर नहीं हुआ तो तुम तुमको जॉब मिलेगा, मतलब जॉब मिल जाएगा तुम्हें, जॉब का ज्वाइनिंग मिलेगा तुम्हें। फोर इयर्स में तुम्हारा सारा सप्लीमेंट्री एग्जाम्स क्लियर होना चाहिए, उसके बाद तुम जॉब में ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सप्ली लग लगता जाएगा लगता जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, प्रॉब्लम होगा, ओके। सप्ली लग गया तो प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन सप्ली अगर क्लियर नहीं होगा तब प्रॉब्लम होगा, ओके। तो ये एक प्रिकॉशन है, बाकी तुम्हारे ऊपर है तुम क्या करोगे। और कुछ टाइप का स्टूडेंट है जिसका फिजिक्स बहुत वीक है। फिजिक्स वीक मतलब कुछ लोग हैं कि जो electrostatics, alternating current, electromagnetic induction, ये टाइप के सब्जेक्ट्स, सेमीकंडक्टर्स, ये सब एकदम पसंद नहीं है। तो इन लोगों को electrical engineering, power engineering, instrumentation, ETC, ये सब सब्जेक्ट्स अवॉइड करना चाहिए, obvious for obvious reasons, okay. जो लोग का thermodynamics, fluid mechanics, fluid mechanics अगर तुम्हारा वीक है तो तुम मैकेनिकल पूरा अवॉइड करना भाई, बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा, क्योंकि मैकेनिकल में फ्लूइड मैकेनिक्स, थर्मोडायनामिक्स का बहुत बहुत एप्लीकेशन है, बहुत। अगर वही तुम्हारा वीक है, अच्छा ऐसा हो सकता है कि तुम मतलब पहले ठीक से नहीं पढ़ाई किए, बाद में जा, जाकर अच्छा पढ़ाई कर लिए, लेकिन ये टाइप का स्टूडेंट अलग है। लेकिन ऐसा स्टूडेंट मोस्टली ऐसा है कि जेई के टाइम में फ्लूइड मैकेनिक्स, थर्मोडायनामिक्स एकदम मतलब पढ़ाई करने का ट्राई किया लेकिन फिर भी नहीं हुआ ठीक से, उन लोगों का प्रॉब्लम हो सकता है इन कॉलेज। तो मैकेनिकल अवॉइड करना का ट्राई करना। केमिकल engineering भी तुम तुमको थोड़ा दिक्कत आ सकता है, लेकिन फिर भी केमिकल तुम सह लोगे, लेकिन मैकेनिकल थोड़ा प्रॉब्लम होगा, क्योंकि फ्लूइड का बहुत एप्लीकेशन है मैकेनिकल में, प्रोडक्शन में भी है थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत नहीं अच्छा ही है, लेकिन मैकेनिकल से थोड़ा कम है।
तो कुछ लोग हैं कि केमिस्ट्री बहुत वीक है। केमिस्ट्री अगर तुम्हारा वीक है तो food technology and biochemical engineering मत लेना, गलती से भी मत लेना, बहुत बहुत प्रॉब्लम हो सकता है। और फार्मेसी भी मत लेना, फार्मेसी में भी बहुत केमिस्ट्री है। केमिकल engineering में फिजिकल केमिस्ट्री का पार्ट है, अगर तुम्हारा फिजिकल केमिस्ट्री थोड़ा बहुत ठीक ठाक है मीडियम लेवल तो तुम ले सकते हो। अगर पूरा केमिस्ट्री तुम्हारा बेकार है तो केमिकल engineering भी थोड़ा बहुत मुश्किल हो सकता है। जैसे कि इक्विलिब्रियम, अगर इक्विलिब्रियम केमिकल काइनेटिक्स का एप्लीकेशन फिर से है, मास ट्रांसफ़र ये सब फिर से है, तो बाद में अगर पढ़ाई कर लिए तो बहुत अच्छा। ये कम्प्लीटली तुम्हारे ऊपर है। तुम अगर मतलब मान लिया कि पहले नहीं ठीक से पढ़ाई किए, बाद में पढ़ाई कर लोगे तो तुम कर सकते हो, लेकिन अगर ना कर पाए गए तो बाद में तुम चेंज नहीं कर सकते, इसलिए मैं पहले से ही प्रिकॉशन दे रहा हूँ। ओके, अगर कोई और डाउट्स है तो नीचे कमेंट में लिखना। तब तक के लिए ओके, बाय।